आज हम देखेंगे बड़ी संख्याओं के मानक रूप और तुलना से संबंधित उदाहरण। एक विशाल जलकुंभ की क्षमता पचपन हजार लीटर है। क्या आप इस संख्या को मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में व्यक्त कर सकते हैं? किसी भी संख्या को मानक रूप में n बराबर m गुणा दस के ऊपर घात p इस प्रकार व्यक्त किया जाता है,
जहां m का मान एक दशमलव शून्य या इससे अधिक हो सकता है, लेकिन दस दशमलव शून्य से कम होता है और p एक पूर्णांक है।
पचपन हजार इस संख्या को मानक रूप में व्यक्त करने के लिए हम इस संख्या को दशमलव संख्या यानी डेसिमल नंबर में व्यक्त करेंगे। अब हम देखते हैं कि दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट के बाईं ओर कुल पांच अंक हैं। पांच में से एक घटाकर हमें p का मान प्राप्त होगा चार। फिर हम दशमलव बिंदु को संख्या के सबसे बाईं ओर के अंक के दाईं ओर दर्शाएंगे। फिर हम दशमलव बिंदु के बाद के अंतिम शून्यतर अंक यानी नॉन जीरो डिजिट के बाद सभी शून्य को नजरअंदाज कर देंगे। इससे हमें m का मान प्राप्त होगा पाँच दशमलव पाँच। अब हम m और p के उपयोग से इस संख्या का मानक रूप लिख सकते हैं पाँच दशमलव पाँच गुणा दस के ऊपर घात चार। मानक रूप प्राप्त करने के लिए चलिए एक और आकर्षक विधि देखते हैं। पचपन हजार इस संख्या को मानक रूप में व्यक्त करने के लिए हम पचपन हजार को पचपन हजार गुणा एक इस प्रकार व्यक्त करेंगे। फिर हम पचपन हजार के आगे एक दशमलव बिंदु रखेंगे। फिर हम दशमलव बिंदु को एक एक स्थान बाईं ओर सरकाते जाएंगे। संख्या का मान समान रखने के लिए हम दस से गुणा करते जाएंगे, जिसे हम एक के दाईं ओर शून्य की संख्या बढ़ाकर दर्शाते हैं।
यह हम तब तक करेंगे जब तक दशमलव संख्या का मान एक दशमलव शून्य या इससे अधिक और दस दशमलव शून्य से कम नहीं आता। जैसे ही हमें यह स्थिति प्राप्त होगी, हम बिंदु को सरकाना रोक देंगे।
यहाँ दस हजार में एक के दाईं ओर चार शून्य है, जिसका अर्थ है यह संख्या प्राप्त करने के लिए चार बार दस का स्वयं से गुणा किया गया है। इसलिए हम दस हजार को दस के ऊपर घात चार इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। इसी के साथ दशमलव बिंदु के बाद के अंतिम शून्यतर अंक के बाद स्थित किसी भी शून्य का कोई महत्व नहीं, इसलिए इन्हें हम नजरअंदाज कर देंगे। इससे हमें दी संख्या का मानक रूप प्राप्त होगा पाँच दशमलव पाँच गुणा दस के ऊपर घात चार, यानी कि जलकुंभ की क्षमता पाँच दशमलव पाँच गुणा दस के ऊपर घात चार लीटर से दर्शाई जा सकती है।
अगला उदाहरण, यहाँ कुछ मानव निर्मित उपग्रहों की पृथ्वी से दूरियाँ दर्शाई है। इन दूरियों की तुलना करके ज्ञात कीजिए कौन सा उपग्रह पृथ्वी के सबसे पास है तथा कौन सा उपग्रह पृथ्वी के सबसे दूर है। दिए उपग्रहों में पृथ्वी के सबसे पास तथा सबसे दूर स्थित उपग्रह का पता लगाने के लिए हमें इनकी दूरियों की तुलना करनी होगी। चलिए तीन दशमलव पाँच सौ अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात सात मीटर और आठ दशमलव अट्ठानवे गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर की तुलना करें। हम देखते हैं कि दोनों दूरियों की इकाइयाँ मीटर में दर्शाई गई है, यानी कि दोनों की इकाइयाँ समान हैं, इसलिए हम दोनों संख्याओं की तुलना कर सकते हैं। यहाँ दोनों संख्याएँ अपने मानक रूप में हैं। हम देखते हैं कि दोनों संख्याओं में 10 की घात बराबर नहीं है। इस संख्या में 10 की घात सात है, जबकि इस संख्या में 10 की घात छह है। ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि 10 की घात जिस संख्या में बड़ी होगी वह बड़ी संख्या होती है, इसलिए तीन दशमलव पाँच सौ अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात सात मीटर आठ दशमलव अट्ठानवे गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर से बड़ी है। इसी प्रकार अगर हम तीन दशमलव पाँच सौ अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात सात मीटर और आठ दशमलव अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर की तुलना करेंगे तो यहाँ भी हम देखते हैं कि इस संख्या में 10 की घात सात है, जबकि इस संख्या में 10 की घात छह है। इसलिए हम कह सकते हैं कि तीन दशमलव पाँच सौ अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात सात मीटर आठ दशमलव अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर से बड़ी है। दोनों स्थितियों से हम कह सकते हैं कि यहाँ तीन दशमलव पाँच सौ अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात सात सबसे बड़ी संख्या है, यानी कि उपग्रह ए पृथ्वी से सबसे अधिक दूरी पर है। अब चलिए पता करते हैं पृथ्वी के सबसे पास कौन सा उपग्रह है। इसके लिए हम बची दो संख्याओं की तुलना करेंगे, यानी कि आठ दशमलव अट्ठानवे गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर और आठ दशमलव अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर की तुलना करेंगे और पता करेंगे कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है। यहाँ हम देखते हैं कि दोनों संख्याओं में दस की घात बराबर है। ऐसी स्थिति में हम दशमलव संख्याओं की तुलना करते हैं। यहाँ आठ दशमलव अठहत्तर आठ दशमलव अट्ठानवे से छोटी है, इसलिए आठ दशमलव अठहत्तर गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर आठ दशमलव अट्ठानवे गुणा दस के ऊपर घात छह मीटर से छोटी है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि तीनों उपग्रहों में पृथ्वी के सबसे पास उपग्रह सी है। तो आज हमने देखी बड़ी संख्याओं के मानक रूप और तुलना से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ।